नमस्कार, मैं हूं अभिषेक कुमार, आप देख रहे हैं Mi Media News और वक्त हो गया है दिन भर के सभी बड़ी खबरों का। बेंगलुरु में व्यापारी पर हमले के खिलाफ सड़कों पर उतरे बीजेपी कार्यकर्ता, हिरासत में लिए गए सांसद तेजस्वी सूर्या। मथुरा कृष्ण जन्मभूमि के विवाद से जुड़े मामले में सुप्रीम कोर्ट से मुस्लिम पक्ष को झटका लगा है। दरअसल इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कृष्ण जन्मभूमि मामले से जुड़े पंद्रह मामले को एक साथ सुनने की बात की थी, जिसके खिलाफ मस्जिद कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई थी। हालांकि वह अर्जी सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दी है। भारतीय नौसेना द्वारा सात बल्गेरियाई नागरिकों को सफलतापूर्वक रेस्क्यू किए जाने के बाद बुल्गारिया के राष्ट्रपति रुमेन रादेव ने पीएम मोदी के प्रति आभार जताया। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कहा कि बुल्गारिया के अगवा जहाज रुएन और सात बुल्गारियाई नागरिकों समेत सत्रह क्रू को बचाने के लिए भारतीय नौसेना की बहादुरी भरी कार्रवाई के लिए मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताता हूं। वेस्ट यूपी के दमदार गुजर नेता रहे चौधरी रामशरण दास के पुत्र जगपाल दास के रालोद में शामिल होने से जहां कार्यकर्ताओं में खासा जोश नजर आ रहा है, वहीं समाजवादी पार्टी के लिए यह खतरे की घंटी भी मानी जा रही है। जदयू के दिग्गज नेता अली अशरफ फातमी ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने कहा कि संविधान और भारत के भविष्य को बचाने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि इंडी गठबंधन चुनाव जीते। आम आदमी पार्टी नेता संजय सिंह ने दूसरी बार राज्यसभा के सदस्य के रूप में शपथ ले ली है। बता दें कि दिल्ली की अदालत ने तिहाड़ के अधिकारियों को आबकारी नीति के मामले में गिरफ्तार आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह को मंगलवार को संसद में ले जाने का निर्देश दिया था, ताकि वह राज्यसभा सदस्य के रूप में शपथ ले सके। जालंधर पुलिस ने एक अंतर्राज्यीय ड्रग तस्करी गैंग के रैकेट का पर्दाफाश किया है। इस गैंग के खुलासे में पुलिस ने दो पॉइंट पाँच किलो अफीम, दो पॉइंट पाँच लाख रुपए की ड्रग मनी और एक कार बरामद की है। साथ ही दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के मंत्रिमंडल का विस्तार शुरू हो गया है, जहां शपथ ग्रहण समारोह के दौरान बड़कल विधायक सीमा त्रिखा, पानीपत ग्रामीण विधायक महिपाल डांडा समेत कई लोगों ने हरियाणा मंत्रिमंडल में जगह पाई है। भाजपा विधायक डॉक्टर अभय सिंह यादव को राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार बनाया गया है। लोकतंत्र के महापर्व लोकसभा चुनाव में इस बार अल्मोड़ा जिले के पंद्रह गांव से चुनाव बहिष्कार के स्वर सुनाई दे रहे हैं, जहां महापर्व में चुनाव आयोग व प्रशासन हर व्यक्ति को मताधिकार के लिए प्रेरित कर रहा है। वहीं इन गांव के लोगों ने सड़क और पेयजल की समस्या के कारण ये फैसला लिया है। दोस्तों, आगे की खबर पर चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी इसे लाइक कर दे, वीडियो पर कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया दे और इसे शेयर जरूर कर दे। आपके ऐसा करने से हमारा और हमारी टीम का हौसला और बुलंद होता है और हम रोजाना इसी समय पर आप लोगों के लिए दिन भर की बड़ी खबरें लाते रहते हैं। अरुणाचल प्रदेश पर चीन के बेतुके दावे को विदेश मंत्रालय ने खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि बार बार इस संबंध में निराधार तर्क दोहराने से ऐसे दावे को कोई वैधता नहीं मिलती। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि अरुणाचल प्रदेश हमेशा भारत का अभिन्न और अविभाज्य हिस्सा रहेगा। दरअसल चीनी प्रवक्ता ने अरुणाचल प्रदेश पर बीजिंग के दावे को दोहराया और इस क्षेत्र को चीन के क्षेत्र का स्वाभाविक हिस्सा बताया था। नागरिकता संशोधन अधिनियम के विरोध में दाखिल सभी याचिकाओं पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, जहां सुनवाई के दौरान केंद्र ने जवाब दाखिल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से समय मांगा, जिसके बाद अदालत अब अगली सुनवाई नौ अप्रैल को करेगी। आध्यात्मिक नेता Swami Akhileshwaranand Giri ने मंगलवार को कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर उनकी सख्ती टिप्पणी को लेकर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस सांसद को भुगतना होगा, शक्ति को चुनौती देकर कोई भी कभी शक्ति प्राप्त नहीं कर सकता। तीन महीने के भीतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज पांचवी बार केरल की यात्रा पर पहुंचे, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव में केरल के अपने उम्मीदवारों को जिताने के लिए पलक्कड़ में एक रोड शो किया, जहां फूल माला, पार्टी के झंडे, मोदी की तख्तियां और पार्टी की टोपी पहने भाजपा समर्थकों समेत हजारों लोग लगभग एक किलोमीटर के रोड शो मार्ग के दोनों ओर खड़े होकर पीएम मोदी का स्वागत किया। कांग्रेस की C W C meeting में लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए चुनावी घोषणा पत्र पर चर्चा हुई, जहां बैठक के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी भी मौजूद रहे। बैठक के बाद मौजूद नेताओं से खड़गे ने कहा कि वे कार्यकर्ताओं से मैनिफेस्टो में शामिल हर मुद्दे को हर गांव और घर तक पहुंचाएं। लोकसभा और विधानसभा चुनाव में शरद पवार गुट को किस नाम और किस चुनाव चिन्ह के साथ चुनाव लड़ना है, इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने शरद पवार गुट की पार्टी को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद पवार और तुरही बजाते हुए चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिया है। वहीं अजित पवार गुट को घड़ी चुनाव चिन्ह और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी नाम दिया गया है। गुजरात के सामली विधानसभा से भाजपा विधायक केतन ईमानदार ने गुजरात विधानसभा अध्यक्ष को भेजा अपना इस्तीफा वापस लेने से इनकार कर दिया है। गांधीनगर में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल ने विधायक केतन ईमानदार के साथ बैठक की थी। इस बैठक में कयास लगाए जा रहे थे कि विधायक की नाराजगी दूर हो गई है, लेकिन इसके बावजूद विधायक ने इस्तीफा लेने से इनकार कर दिया। इसके बावजूद विधायक ने इस्तीफा वापस लेने से इनकार कर दिया है। आज जारी हो सकती है राजस्थान भाजपा की दूसरी लिस्ट, दावेदारों की बढ़ी बेचैनी, फाइनल नाम आला कमान के पास पहुंचा। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू स्थित बंजार में निजी काम के लिए सरकारी सीमेंट का इस्तेमाल किया जा रहा था, जहां विजिलेंस की टीम ने दबिश दी तो मौके पर सरकारी सीमेंट के भरे हुए छियानवे बैग और अट्ठाईस बैग खाली बरामद किए गए। अब इस मामले पर कार्रवाई होगी।
दोस्तों, होली का त्योहार नजदीक आ गया है। ऐसे में मार्केट में केमिकल बेस्ड कलर भी मिलने लगे हैं जो स्किन और सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है। इससे बचने के लिए आप घर पर ही फूलों की मदद से नेचुरल कलर तैयार कर सकते हैं। नीले रंग के खूबसूरत अपराजिता के फूल को आप नीला गुलाल बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इससे सूखा गुलाल और रंग दोनों बना सकते हैं। वहीं गेंदे के फूल का इस्तेमाल शादी फेस्टिवल में सजावट से लेकर नेचुरल कलर बनाने में भी किया जाता है। पीले, नारंगी और लाल सफेद गेंदे से आप तीन रंग तैयार कर सकते हैं और इससे आप अपनी होली को खुशहाल मना सकते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण मनोरंजन मिशन सोसाइटी में तीन हजार आठ सौ पच्चीस पदों पर भर्ती निकली है। उम्मीदवार पांच अप्रैल तक official website W W W dot N R M S vacancy dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। झारखंड के पूर्व सी एम हेमंत सोरेन की भाभी सीता सोरेन द्वारा भाजपा का दामन थामते ही राज्य की सियासी हलचल तेज हो गई है। जहां जे एम एम ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हमारे झामुमो परिवार में सीता सोरेन ब्याह कर आई थी, वो आदरणीय दिसोम गुरु शिबू सोरेन की बड़ी बहू है एवं आदरणीय स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की पत्नी है। रामायण की याद दिलाते हुए उन्होंने लिखा कि प्रकांड ज्ञानी रावण ने मां सीता का अपहरण किया था। आपकी बात से यह तात्पर्य निकलता है कि झारखंड लंका है। अर्जुन मुंडा से लेकर विद्युत वरण महतो एवं आपके कई अन्य गणमान्य नेताओं इसी झामुमो से निकले हैं। सीता सोरेन को उनके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं। छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में सुरक्षाकर्मियों के साथ मुठभेड़ में एक नक्सली मारा गया है। यह मुठभेड़ सुबह किरुंदुल थाना क्षेत्र के पुरंगेल गांव के पास जंगल में हुई है। मध्य प्रदेश के उज्जैन में बंटी बबली की जोड़ी देखने को मिली। यह दोनों ही शादी से पहले अपने शौक पूरे करने के लिए मोबाइल स्नैचिंग किया करता था। लूटे गए मोबाइल फोन को सस्ते दाम पर बेच दिया करते थे। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया है, जहां उनके कब्जे से चार मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव ना कराए जाने से नाराज हुए नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला प्रशासन पर लगाया आरोप, कहा प्रशासन ने रुकवाया चुनाव। साथ ही कहा मजहबी कार्ड खेलना जानती है भाजपा। चुनाव आयोग ने संजय मुखर्जी को बनाया पश्चिम बंगाल का नया डी जी पी। एक दिन पहले ही हटाए गए थे राजीव कुमार। जी हां दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से अधिकतर लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया है, कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया भी दी है और इसे शेयर भी किया है, लेकिन अभी भी कुछ लोग बाकी हैं, इसलिए उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज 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 आप भी वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दे, साथ ही साथ इसे शेयर भी कर दे। दोस्तों ये थी दिन भर की बड़ी खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल के ऑल ऑप्शन को दबा दें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि देश और दुनिया की तमाम खबरों से आपके साथ साथ आपके जानने वाले भी रह सकें अपडेट।